प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। मैं आज हिंदी अनिवार्य के विद्यार्थियों के लिए एक नया विषय शुरू करने जा रहा हूँ, अपनी पाठ्यपुस्तक संवाद सेतु। और संवाद सेतु के कुछ अध्याय है वो अपने पाठ्यक्रम में रखे गए हैं। तो उसमें से संवाद सेतु में रखा गया अध्याय नंबर छः, जिसका शीर्षक है समाचार लेखन। तो आज हम समाचार लेखन के बारे में पढ़ेंगे कि समाचार लेखन क्या है, किस प्रकार के समाचार लेखन होते हैं और समाचार लिखते वक्त हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले ये पाठ है, इस पाठ का उद्देश्य क्या है, तो उद्देश्य के अंतर्गत हम पढ़ते हैं। और यहाँ पे दिया हुआ है कि समाचार हमारे दैनिक जीवन का महत्वपूर्ण अंग है। हमारे आसपास और देश दुनिया में घटने वाली हर छोटी बड़ी घटना की सूचना प्राप्त करने की उत्सुकता हमारे मन में बनी रहती है। समाचार लेखन बहुत ही जिम्मेदारी का कार्य है। बहुत बढ़िया पंक्ति है कि समाचार लेखन बहुत ही जिम्मेदारी का कार्य है। इस पाठ में हम समाचार लेखन के बारे में तथा उससे जुड़ी विभिन्न बातों का अध्ययन करेंगे। अखबारों, टीवी और redio के लिए प्रमुख समाचार लेखन और प्रस्तुतिकरण का कार्य अलग अलग होता है। इस पाठ में न्यू मीडिया, जिसमें इंटरनेट के लिए लेखन और फिल्म माध्यम की जानकारी भी हम प्राप्त करेंगे। तो अब सबसे पहले हम देखते हैं समाचार लेखन। तो मैंने यहाँ पे आपके लिए इस पाठ में साथ ही साथ कुछ प्रश्न भी बनाए हैं, उन प्रश्नों को भी आप पढ़ें ताकि आपको थोड़ा फ़ायदा ज़्यादा हो। तो सबसे पहला प्रश्न मैंने यही बनाया है कि सूचना और समाचार में क्या अंतर है। तो इस पाठ की शुरुआत में हमें इस प्रश्न का उत्तर मिलेगा कि आज का युग संचार और सूचनाओं का डिजिटल दौर है, जिसमें एक सूचना या समाचार एक स्थान से दूसरे स्थान पर त्वरित गति से पहुंच जाता है। सूचनाओं और समाचारों में विभिन्नता होती है। अब देखिए विभिन्नता क्या होती है। सूचना प्रारंभिक और अपुष्ट होती है, मतलब वह प्रामाणिक होती है, प्रामाणिक नहीं होती, वह सही नहीं होती, मतलब सही है या नहीं है इस बात की संदिग्धता रहती है। सूचना प्रारंभिक और अपुष्ट भी हो सकती है, लेकिन समाचार क्या है, पूरी तरह प्रामाणिक, सही, परिपक्व और पुष्ट होता है। तो ये सूचना और समाचार में अंतर है। आज से डेढ़ दो दशक पहले के दौर को याद करें तो हमारे पास समाचारों की प्राप्ति के लिए जो प्राचीन माध्यम थे केवल redio और अखबार थे। television का प्रसार बहुत कम था। आज इंटरनेट और सोशल मीडिया ने सूचनाओं के प्रसार है इसमें तेजी ला दी है। सूचना को समाचार में बदलने के लिए पहले हमें समाचार लेखन को समझना होगा कि सूचना है वही समाचार बनती है, लेकिन सूचना समाचार कब बनती है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एक सूचना समाचार कब बनती है। तो एक सूचना समाचार जब वह सूचना परिपक्व होती है और पुष्ट होती है तब जाकर वह सूचना क्या बन जाती है, समाचार बन जाती है।
मोटे तौर पर देखा जाए तो संचार माध्यमों के तीन रूप है। अब संचार माध्यमों के तीन रूप कौन से हैं? पहला है मुद्रित माध्यम यानी प्रिंट, जिसे अपना अखबार कहते हैं, जिसमें हम print media कहते हैं और ये अखबार और पत्र पत्रिकाएँ हैं, यह है मुद्रित माध्यम। दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक माध्यम, जिसमें television और redio आते हैं। और तीसरा जो नया माध्यम है वह है न्यू मीडिया, जिसके अंदर इंटरनेट वगैरह आते हैं। इसमें इंटरनेट से चलने वाले सारे माध्यम आते हैं। तो प्रश्न यह बनता है कि संचार माध्यमों के कितने प्रकार हैं और वो कौन-कौन से हैं। इन तीनों माध्यमों के लिए समाचार कैसे लिखे जाएँ, इसी बात का हम इस पाठ के अंदर अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले है मुद्रित माध्यमों के लिए लेखन। अब मुद्रित माध्यम हमने ऊपर पढ़ा कि अखबार और पत्र पत्रिकाएँ हैं, ये मुद्रित माध्यम है। तो इसके बारे में हम पढ़ें तो प्राय समाचार लिखने से पूर्व मुख्य रूप से छह सवाल एक समाचार में होते हैं, जिनको छह ककार कहते हैं। तो समाचार के छह ककार कौन-कौन से हैं और समाचार में किन छह ककारों का प्रयोग होता है, बहुत बढ़िया प्रश्न है। तो पहला है क्या, कौन, कहाँ, कब, क्यों और कैसे। इन सब का उत्तर है वो एक समाचार में देने की कोशिश की जाती है। क्या हुआ, वहां पे कौन था, कहाँ था, कब हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, मतलब इन प्रश्नों के उत्तर एक समाचार में दिए जाते हैं। इनको समाचार के छह ककार कहा जाता है। प्रथम चार प्रश्नों का उत्तर है वो समाचार के इंट्रो में होता है, यानी आमुख, और अन्य दो जो ककार है बाद वाले, इनका विश्लेषण है वो नीचे के क्रम में दिया जाता है। हमने पढ़ा है कि समाचार उल्टा पिरामिड शैली में लिखे जाते हैं। ये इस प्रकार, इस प्रकार होगा। तो ये ऊपर का भाग होगा एक नंबर का, ये होगा इंट्रो, दो का होगा ये होगी इसकी बॉडी, और तीन होगा ये होगा इसका होगा समापन। तो सबसे पहले इंट्रो क्या है, समाचार में इंट्रो क्या है। तो समाचार की शुरुआत जिन पंक्तियों से होती है उसे खबर का इंट्रो कहा जाता है, जिसे अपन कहते हैं ना हेडलाइन, मुख्य लाइन वही इंट्रो है। इसमें छह ककारों की जानकारी एक साथ दी जाती है। ऊपर हमने पढ़ा कि इसमें चार ककार हो, इसमें प्रथम भाग में आमुख में चार ककार होते हैं, जबकि वास्तविक रूप से बात यह है कि इसमें मुख्य खबर में ही छह ककारों की एक सामान्य जानकारी दे दी जाती है। लेकिन यहाँ पे क्या है, इन चार ककारों का विस्तार होता है और अन्य दो में, अन्य दो ककार है उनका नीचे के हिस्से में विस्तार होता है। इससे पाठक को खबर की प्रारंभिक पंक्तियों में ही पता चल जाता है कि खबर क्या है। तो इन ककारों से पाठक को खबर के प्रारंभ में ही संपूर्ण सूचनाएँ वो एक साथ मिल जाती है। इंट्रो के बाद के समाचार में सूचना का विस्तार दिया जाता है। यदि पाठक इंट्रो से पूरी जानकारी प्राप्त कर लेता है तो वह पूरी खबर को नहीं पढ़ता, इसलिए किसी भी खबर का इंट्रो है वो प्रभावी होना चाहिए। बहुत बढ़िया पंक्ति है। अब है उल्टा पिरामिड शैली। प्रिय विद्यार्थियों, ये बोर्ड की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा कि उल्टा पिरामिड शैली क्या है। आमतौर पर समाचार उल्टा पिरामिड शैली में ही लिखे जाते हैं। यह समाचार लेखन की सबसे उपयोगी और लोकप्रिय शैली है। इस शैली का विकास कब हुआ? तो ये अमेरिका में गृह युद्ध के दौरान हुआ। इसमें महत्वपूर्ण घटना का वर्णन सबसे पहले प्रस्तुत किया जाता है और जैसे जैसे उसका महत्व घटता जाता है, उसके बाद घटते हुए क्रम में घटनाओं का प्रस्तुतिकरण किया जाता है या समाचार लिखा जाता है। मतलब यह है कि सबसे मुख्य समाचार पहले, उससे कम मुख्य उसके बाद और सबसे कम मुख्य है वो उसके बाद, यानी घटते क्रम में। समाचार में इंट्रो, बॉडी और समापन के क्रम में घटनाएँ प्रस्तुत की जाती है। सर्वप्रथम सबसे महत्वपूर्ण तथ्य को और उसके उपरांत महत्व की दृष्टि से घटते क्रम में तथ्यों को रखा जाता है और इसे उल्टा पिरामिड शैली कहते हैं। उल्टा पिरामिड शैली में समाचार को तीन भागों में बांटा जाता है, जैसे भाग नंबर एक इंट्रो, दूसरा बॉडी और तीसरा समापन। जैसा कि मैंने यहाँ पर आपको एक डायग्राम के द्वारा भी समझाया है कि इंट्रो, बॉडी और समापन क्या है। इसके बाद समाचार में स्टोरी क्या है, किसे कहेंगे स्टोरी? तो स्टोरी और कवर स्टोरी दो प्रकार की यहाँ पे बातें हैं। तो कवर स्टोरी क्या है और स्टोरी क्या है, ये भी हम इस प्रश्न में देखते हैं। मीडिया की दुनिया में खबर को ही स्टोरी कहा जाता है। जो खबर है वही स्टोरी। स्टोरी से तात्पर्य कोई साहित्यिक कहानी से नहीं है, बल्कि बड़ी और विस्तार पूर्वक लिखी जाने वाली खबर ही स्टोरी कहलाती है। अब अपन ये नहीं समझे कि कोई साहित्यिक कहानी है वह स्टोरी है, नहीं वह स्टोरी नहीं है, बल्कि बड़ी और विस्तार पूर्वक लिखी जाने वाली जो खबर होती है वो स्टोरी होती है। यदि आपने कभी साप्ताहिक समाचार पत्रिकाएँ पढ़ी हो तो आपने देखा होगा कि उसमें समाचार कथा शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। पहले पेज पर छपने वाली खबर कवर स्टोरी के नाम से जानी जाती है। कहीं पर भी खबर छपे तो वह स्टोरी कहलाती है, लेकिन यदि मुख्य पृष्ठ पर कोई खबर छपती है तो उसे अपन कहते हैं कवर स्टोरी। मीडिया कार्यालयों में रोजाना होने वाली न्यूज बैठकों में संपादक रिपोर्ट रिपोर्टर्स को जब रोज की रिपोर्टिंग का काम बांटते हैं तब भी यही कहा जाता है कि रिपोर्टर्स अपनी स्टोरीज मेहनत से लिखें। तो ये यहाँ पर एक उदाहरण दिया है। अब कॉलम में बंटी खबरें क्या है? आमतौर पर एक अखबार में आठ कॉलम होते हैं, यानी आठ प्रकार की जगह होती है महत्व की दृष्टि से। उसी के अनुसार समाचारों की साज सज्जा होती है। यदि कम महत्व की छोटी खबर है तो वह सिंगल कॉलम यानी एक कॉलम में ही सिमट जाती है। ऐसी छोटी खबरें स्टोरी नहीं कहलाती। अब देखो ये छोटी छोटी खबरें हैं, इनको अपनी स्टोरी नहीं कह सकते, बल्कि हमने ऊपर यहाँ पे पढ़ा कि बड़ी और विस्तार पूर्वक लिखी जाने वाली खबरें ही स्टोरी कहलाती है, जबकि छोटी खबरें हैं वो स्टोरी नहीं कहलाती। इस तरह की यदि कोई बड़ी खबर है जो चार या उससे अधिक कॉलम में प्रकाशित होती है और उसके साथ एक से अधिक फोटो भी लगाए जा रहे हैं तो वह बड़ी स्टोरी कहलाएगी। अब बोर्ड की दृष्टि से एक और महत्वपूर्ण प्रश्न, इस पाठ का दूसरा सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न वो यह है कि हार्ड न्यूज और सॉफ्ट न्यूज क्या है। मुद्रित माध्यमों में दैनिक अखबारों के साथ ही साप्ताहिक, पाक्षिक और मासिक अखबार तथा पत्रिकाएं भी आती है। आमतौर पर रोजाना के घटनाक्रम और अपराध से जुड़ी खबरें या दुर्घटनाओं के समाचार हार्ड न्यूज की श्रेणी में आते हैं। आमतौर पर रोजाना के जो घटनाक्रम है, अपराध से जुड़ी खबरें हैं या दुर्घटनाओं के समाचार हैं, ये सब के सब हार्ड न्यूज की श्रेणी में आते हैं। वहीं मानवीय रुचि से जुड़ी खबरें, संवेदनाओं को स्पर्श करते समाचार सॉफ्ट खबरें कहलाती है। ये अपनी अपनी संवेगों से जुड़ी, अपनी भावनाओं से जुड़ी, अपनी रुचि से जुड़ी इस प्रकार की खबरें हैं, वो सॉफ्ट न्यूज कहलाएगी। साप्ताहिक और मासिक पत्रिकाओं में आमतौर पर हार्ड न्यूज नहीं होती। जो साप्ताहिक पत्रिकाएं होती है, जो मासिक पत्रिकाएं होती है, उनमें हार्ड न्यूज मतलब अपराध की, दुर्घटना की या रोजाना की इस प्रकार की न्यूज नहीं होती, बल्कि महीने भर की बड़ी स्टोरीज का विश्लेषण किया जाता है और विश्लेषणात्मक समाचार केवल अनुभवी पत्रकार और संपादक ही लिखते हैं। अब दूसरा माध्यम है electronic media के लिए लेखन। electronic media का नाम आते ही हमारे मस्तिष्क में redio, टीवी, केबल और फिल्म जैसी छवियां उभरती है। जिस तरह मुद्रित माध्यमों से हम कागज के जरिए समाचार प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार हम इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों से समाचार किनसे प्राप्त करते हैं। तो उसी प्रकार इस माध्यम में बिजली के साथ ही redio और television सेट की आवश्यकता पड़ती है। हम इसको दृश्य माध्यम यानी देखने वाले माध्यम, श्रव्य माध्यम और दृश्य और श्रव्य माध्यम, ये तीन माध्यम है। श्रव्य जैसे redio, इसको केवल अपने सुन सकते हैं। दृश्य श्रव्य श्रव्य मतलब इसको अपने देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं, तो उसको अपने television कह सकते हैं। और दृश्य जैसे कोई चलचित्र है वो चल रहा है और उसमें आवाज़ नहीं है, उसको अपन केवल दृश्य कह सकते हैं। redio श्रव्य माध्यम है, जबकि टीवी और फिल्म दृश्य और श्रव्य माध्यम है, क्योंकि इनको देखा भी जा सकता है और सुना भी जा सकता है। अब हमारे दैनिक जीवन में electronic media का क्या योगदान है, बहुत बढ़िया इस पाठ का प्रश्न कि जीवन के हर क्षेत्र में electronic media का महत्वपूर्ण योगदान है। प्रश्न बनाया है मैंने कि हमारे दैनिक जीवन में electronic media की क्या भूमिका है, क्या योगदान है।
यह मनोरंजन से लेकर सूचना तक हर क्षेत्र में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये अपना मनोरंजन भी करता है और अपने को सूचना भी देता है। प्राचीन युग में लेखन की प्रथा नहीं थी। विचारक, चिंतक और लेखक बोलकर अपनी बातें कहा करते थे। स्वर, आवाज और शब्द मात्र शक्ति से जीवित रखे जाते थे। अतः कहा जा सकता है कि मानवीय स्वभाव और स्वर के शब्द के अत्यंत निकट है। मानवीय स्वभाव स्वर के शब्द के अत्यंत निकट है। ध्वनि, स्वर उसके अंदर समाहित रहता है। संपादन की प्रक्रिया की तरह शब्दों का जाल, शब्द का संचार बनता रहता है उसके अंदर, और ध्वनि और शब्दों के माध्यम को ही हम redio कहते हैं। ध्वनि और शब्द ये मनुष्य के ही जन्म दिए हुए हैं। तो ध्वनि और शब्दों का जो माध्यम है वह redio है, और इनमें क्या होता है, सामंजस्य होता है। ध्वनि और शब्दों का तालमेल redio में होता है, और कालांतर में जब कैमरे का आविष्कार और हो गया तो उसके माध्यम से फोटो आने लगे, और फोटो आने लगे तो television भी अस्तित्व में आ गया। और इससे क्या हुआ कि आवाज़ और ध्वनि के साथ चित्र भी उसके साथ देखना आरंभ हो गया। संचार साधनों ने विश्व की भौगोलिक दूरियां कम कर दी। अब ये देखिए, यहाँ पे यहाँ पे वो बात स्पष्ट हो रही है कि इस electronic media का अपने जीवन में क्या योगदान है। तो इसने क्या किया है कि विश्व की भौगोलिक दूरियां कम कर दी। Computer, internet, email, multimedia convergence, cyber space, संदर्भित समाचार के क्षेत्र ने इलेक्ट्रॉनिक की महत्वपूर्ण भूमिका है। electronic media के लिखे लिए लिखे जाने वाले समाचार प्रिंट से थोड़े अलग होते हैं। अब इनके लिए समाचार क्या होते हैं, तो इस प्रकार है, जैसे redio समाचार। तो redio समाचार की क्या विशेषताएं हैं, क्या उसके गुण हैं, क्या दोष है, क्या कमियां हैं, तो ये प्रश्न बनता है। यदि आपने कभी redio पर समाचार बुलेटिन सुना हो तो ध्यान दिया होगा कि उसमें अधिक विस्तार से खबरें नहीं होती। पहली इसकी ये कमी है, इसकी विशेषता भी ये मान सकते हो, इसकी दोष भी आप ये मान सकते हो, इसका गुण भी आप ये मान सकते हो। सामान्यतः अखबार के इंट्रो जितनी और उससे थोड़ी बड़ी खबरें ही श्रोता तक पहुंचती है, क्योंकि redio बुलेटिन की समय सीमा होती है। यह भी इसकी विशेषता है और ये इसका दोष भी है कि निश्चित समय सीमा पर हमें redio बुलेटिन का इंतजार करना पड़ता है। आधे घंटे से आधे घंटे के बुलेटिन में अधिक से अधिक खबरें शामिल करने की कोशिश की जाती है, यह इसकी विशेषता है। और redio समाचार लिखते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना है, तो redio समाचार लिखते समय सहज, सरल और प्रवाहमान भाषा का प्रयोग किया जाना चाहिए, जो श्रोताओं को सरलता से समझ में आ सके, क्योंकि redio सुनने वाला शिक्षित हो यह कोई ज़रूरी नहीं है। यह इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसको अशिक्षित अनपढ़ लोग भी इसके माध्यम से समाचार प्राप्त कर सकते हैं, जबकि उनके लिए अखबार कोई काम का नहीं होता। अब है television समाचार। तो television समाचार है, उनकी क्या विशेषता है, वो क्या होते हैं?
television, जिसे हम आम भाषा में टीवी भी कहते हैं, इसमें दृश्य यानी विजुअल्स की प्रधानता होती है, यानी इसमें फोटो साफ दिखते हैं और इसमें संबंधित समाचार दिखाए जाते समय समाचार से जुड़े हुए दृश्य भी दिखाए जाते हैं। इसी से इसकी खबरें प्रभावी और दर्शकों के लिए उपयोगी होती हैं। तो ये भी निरक्षर लोगों के लिए एक संचार का सबसे सशक्त माध्यम है। टीवी की दुनिया में विजुअल्स यानी दृश्य ही सब कुछ होते हैं। खबर की जो स्क्रिप्ट लिखी जाती है वही दृश्यों के अनुसार ही होती है, मतलब जिस प्रकार दृश्य दिखाए जाते हैं उसी के अनुरूप खबर की स्क्रिप्ट होती है, या यूँ कहें कि जैसे जैसे दृश्य दिखाए जाते हैं वैसे वैसे उसकी स्क्रिप्ट है वो दिखाई जाती है। तो जैसे जैसे दृश्य दिखाए जाते हैं वैसे वैसे वे दृश्य सामने आते हैं और उन्हीं के बारे में बताते हुए स्क्रिप्ट उनके साथ चलती है। दृश्य का काम कैमरा करता है, वहीं स्क्रिप्ट लिखने का काम है वो रिपोर्टर या संपादक करता है, और ये स्क्रिप्ट ही खबर का रूप होती है। जो ये स्क्रिप्ट संपादक लिखते हैं यही आगे जाकर पाठकों के लिए खबर बनती है। अब बाइट्स पर टिके समाचार, बाइट्स क्या है? समाचार में बाइट्स क्या है, यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है। आपने देखा होगा कि टीवी समाचारों के साथ संबंधित खबर को स्थापित करने के लिए उसमें समाचार से जुड़े लोगों के 20 सेकंड से 40 सेकंड तक के लघु साक्षात्कार भी होते हैं। मतलब एक संपादक होता है वो अपने रिपोर्टर से पूछता है उस जगह के बारे में, तो उस जगह के बारे में जो कहीं पर घटना घटित हुई है, कहीं पर बाढ़ आई है या भूकंप आया है, तो वहाँ पर इनके लोग हैं वो अपनी बात है वो 20 या 40 सेकंड में कहते हैं। जो उस खबर के बारे में कुछ बता रहे होते हैं, ये लघु हस्ताक्षर ही, लघु साक्षात्कार ही बाइट कहलाती है। मतलब ये आपस में संपादकों की उस घटना के बारे में पंद्रह बीस सेकंड की या चालीस सेकंड की जो बात होती है, ये साक्षात्कार होता है, यही क्या कहलाता है, बाइट। खबर को स्थापित करने में बाइट का प्रमुख स्थान है, यानी खबर को विश्वसनीय बनाने में, खबर को प्रमाणिक बनाने में, खबर को प्रभावी बनाने में बाइट्स का महत्वपूर्ण स्थान है। यदि समाचार है कि अगले 24 घंटे में भारी बरसात होने वाली है, तो यह समाचार अखबार में तो मौसम विभाग के निदेशक के नाम या हवाले से छप जाएगी, लेकिन टीवी में मौसम विभाग के निदेशक या उस विभाग के संबंधित अधिकारी की बाइट का होना जरूरी है, जिसमें वह बोलकर सुनाएगा और दर्शक उसे देखेंगे भी और सुनेंगे भी। बिना बाइट के समाचार एंकर विजुअल फॉर्मेट के समाचार कहे जाते हैं। बड़े समाचार है वो पैकेज फॉर्मेट में चलाए जाते हैं। तो ये है बाइट्स। अब है टीवी समाचारों के गुण। तो मैंने यहाँ पे कुछ गुण पहले ही लिख दिए हैं, इनको आप देख सकते हैं।
और नीचे पढ़ेंगे आप, टीवी समाचार के गुण है कि वो तथ्यों पर आधारित होते हैं, उनमें स्पष्टता होती है, उनमें संक्षिप्तता होती है, भाषा प्रवाह एवं ऑडियो विजुअल्स में एकरूपता होती है, तथ्यों के दोहराव से उसमें बचाव होता है, यानी तथ्यों का दोहराव नहीं होता। बुलेटिन विशेष की खबरों में सामंजस्य होता है, मतलब यदि खेल बुलेटिन चल रहा है तो खेल विभाग से संबंधित ही उसमें खबरें दी जाती है। और विशेष विषय और विशेष बुलेटिन, यानी जिस विषय के बारे में बुलेटिन है उस विषय के बारे में ही वहाँ पे खबरें प्रसारित की जाती हैं। तो ये है टीवी समाचार के गुण। अब इनको आप विस्तार से नीचे देख सकते हैं। टीवी समाचार तथ्यों पर आधारित होनी चाहिए, ये विशेषता हमने ऊपर पढ़ी। इसमें स्पष्टता का होना बहुत जरूरी है, अन्यथा दर्शक है वो भ्रमित हो सकते हैं। टीवी समाचारों में संक्षिप्तता भी आवश्यक है और साथ ही साथ भाषा का प्रवाह तथा ऑडियो और विजुअल्स में साम्य होना भी आवश्यक है, यानी जो दृश्य है और जो ध्वनि है उनमें समानता होनी चाहिए। ऐसा नहीं हो कि दृश्य कोई और बताया जा रहा है और ध्वनि कोई और सुनाई जा रही है। टीवी समाचार या स्क्रिप्ट लेखक को तथ्यों के दोहराव से भी बचना चाहिए। टीवी में विशेष विषयों पर केंद्रित विशेष बुलेटिन भी तैयार किए जाते हैं, जैसे क्राइम से जुड़ी खबरों के लिए क्राइम बुलेटिन, खेल से जुड़ी खबरों के लिए स्पोर्ट्स बुलेटिन और चुनाव के कवरेज को दिखाने के लिए विशेष चुनाव बुलेटिन तैयार किए जाते हैं। अब एक प्रश्न बनता है कि पटकथा क्या है? तो पटकथा क्या होती है? तो टीवी सीरियल हो या फिल्म, थिएटर, इनकी नींव में होता है राइटिंग यानी लेखन, यानी सबसे पहले इनको लिखा जाता है। फिल्म और television जगत में जो फिल्मांकन किया जाता है, जो शूटिंग किया जाता है या थिएटर में जो मंच पर प्रस्तुत किया जाता है, उसे पहले कागज पर इस तरह लिखा जाता है कि निर्देशक के सामने एक एक दृश्य है वो जीवित हो जाए। फिल्म या टीवी प्रोग्राम के लिए यह कार्य तीन चरणों में किया जाता है। तो किसी भी फिल्म को फिल्माया जाता है, कोई भी शूटिंग की जाती है तो वह तीन चरणों से गुजरती है। तो उसमें सबसे पहले कहानी लिखी जाती है, सबसे पहले कहानी लिखी जाती है, फिर स्क्रीन प्ले या पटकथा तैयार की जाती है कि वह स्क्रीन पर किस प्रकार चलेगी। तो जो कहानी लिखी है उसको पर्दे पर फिल्माना क्या कहलाता है? पटकथा। पट का अर्थ है पर्दा, और पर्दे पर फिल्माई जाने वाली कथा पटकथा। और अंत में लिखे जाते हैं डायलॉग या संवाद, यानी उन चित्रों से संबंधित, उस कथा से संबंधित जो ध्वनि उसके साथ में मिलाई जाती है उसे कहते हैं डायलॉग या संवाद। कहानी, पटकथा और संवाद, ये तीन चीजें जितने मजबूत होंगे, शूटिंग और उसके बाद होने वाला पोस्ट प्रोडक्शन का कार्य उतना ही आसान रहेगा।
जहाँ लेखक और साहित्यकारों का वास्ता कागज़ और कलम तक सीमित होता है, वहीं टीवी प्रोग्राम और फिल्म्स लिखने वालों को अपनी कला को परफॉर्म परफॉर्मिंग आर्ट में बदलना होता है। उन्हें वह लिखना होता है जिसे पर्दे पर सही ढंग से उतारा जा सके, इसलिए फ़िल्म या टीवी लेखक के लिए इन दोनों माध्यमों की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। लिखते समय उन्हें पर्दे पर उतारे जा सकने वाले दृश्यों की सीमाओं को भी समझना होता है कि यदि हम इन दृश्यों को लिख रहे हैं तो क्या इनको पर्दे पर उतारा जा सकता है, पर्दे पर फिल्माया जा सकता है और साथ ही साथ उन्हें फ़िल्म के बजट का भी ध्यान रखना होता है। किसी फ़िल्म में स्क्रिप्ट का महत्व यह है कि कई बार घटिया स्क्रिप्ट होने की वजह से बड़े से बड़े बजट और नामी सितारों से लदी हुई फ़िल्में भी फ्लॉप हो जाती है। इसलिए किसी भी फ़िल्म में स्क्रिप्ट का प्रभावी और सफल होना बहुत ज़रूरी है। किसी भी फ़िल्म की सफलता है वो स्क्रिप्ट पर आधारित होती है। दूसरी ओर यह भी होता है, दूसरी ओर एक मज़बूत स्क्रिप्ट को कसे हुए डायरेक्शन के साथ पर्दे पर उतारा जाए तो छोटे कलाकारों और मामूली बजट वाली फ़िल्में भी दर्शकों के दिल में उतर जाती है। तो इन दो बातों से आप देख सकते हैं कि स्क्रिप्ट की किसी फ़िल्म में क्या भूमिका होती है। अच्छी बात यह है कि फ़िल्म और television इंडस्ट्रीज़ में अच्छे लेखकों की हमेशा तलाश रहती है, खासकर एक ऐसे दौर में जब टीवी धारावाहिकों में 300 से 500 एपिसोड बनाना आम बात हो गई है। कहानियाँ, संवाद और पटकथा लेखन रोज़गार का एक विशाल केंद्र बनकर उभरा है। तो प्रश्न यह भी बनता है कि सिद्ध कीजिए कि पटकथा लेखन रोज़गार का एक विशाल केंद्र बनकर उभर रहा है। इस क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए अब कठप एक पटकथा लेखक के लिए किन किन बातों का होना बहुत ज़रूरी है। तो इस क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए भाषा पर अधिकार होना चाहिए नंबर एक। इसके साथ साथ रचनात्मकता, कुछ नया करने का गुण भी होना चाहिए। भाषा पर आपका अधिकार है तो आपका शब्द भंडार है वो भी मज़बूत होना चाहिए, और यदि आपका शब्द भंडार मज़बूत है तो आप नए नए प्रयोग करने में भी सक्षम होने चाहिए और अपने भाव और विचारों को बेहतर ढंग से अभिव्यक्त करने वाले भी आप होने चाहिए। इन बातों का ध्यान रखा जाता है एक पटकथा लेखन को। अब पटकथा लेखन और कहानी लेखन में क्या अंतर है, तो यहाँ पे भी ये प्रश्न बढ़िया बन रहा है। पटकथा लेखन कहानियाँ लिखने और कविताएँ लिखने से कुछ अलग होता है। पटकथा में आपके द्वारा लिखी गई हर बात का फिल्मांकन किया जाता है, मतलब उससे पर्दे पर उतारा जाता है। इसमें लेखक को यह सोच कर लिखना पड़ता है कि उसके द्वारा लिखी गई कहानी पढ़ी नहीं देखी जाएगी और उसकी मेहनत का परिणाम उसे पटकथा के फिल्मांकन के बाद ही मिलता है। जब उसकी लिखी हुई पटकथा पर्दे पर फिल्मा दी जाती है तब ही उसके बाद उसको इसकी मेहनत का परिणाम मिलता है। पटकथा लेखन एक हुनर है, हुनर का अर्थ कला है। अंग्रेजी में पटकथा लेखन के बारे में पचासों किताबें उपलब्ध है, यानी अंग्रेजी की बात करें तो पटकथा लेखन में आपको कई प्रकार की किताबें मिल जाएगी और विदेशों में, खासकर अमेरिका के कई विश्वविद्यालयों में पटकथा लेखन को बाकायदा पाठ्यक्रम में चलाया जाता है। लेकिन यदि बात करें भारत की तो भारत में इस दिशा में अभी और सार्थक प्रयासों की आवश्यकता है। हिंदी में तो पटकथा लेखन और सिनेमा से जुड़ी अन्य विधाओं के बारे में अच्छी पुस्तकें नहीं के बराबर है। अब एक प्रश्न और आपके लिए बढ़िया बना है कि हिंदी पटकथा लेखन और उसमें मनोहर श्याम जोशी का क्या योगदान है। बहुत बढ़िया प्रश्न है। फ़िल्म और टीवी के प्रसार और पटकथा लेखन में रोज़गार की बढ़ती संभावनाओं को देखते हुए अनेक लोग पटकथा लेखन में रुचि लेने लगे हैं। पटकथा के शिल्प की आधारभूत जानकारी वे चाहते हैं। पटकथाकार मनोहर श्याम जोशी की पटकथा लेखन एक परिचय, ये पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? पटकथा लेखन एक परिचय, इस पुस्तक के लेखक है पटकथाकार मनोहर श्याम जोशी। तो ये पटकथा लेखन के बारे में एकमात्र पुस्तक है जो उस पाठक को ध्यान में रखकर लिखी गई है जो फ़िल्म और टीवी में होने वाले लेखन के प्रति जिज्ञासु है। प्राथमिक स्तर की जानकारियों से शुरू करके यह पुस्तक हमें पटकथा लेखन और फ़िल्म व टीवी की अनेक माध्यमगत विशेषताओं तक पहुंचाती है। तो यदि कोई पटकथा लेखन करने का इच्छुक है, जिज्ञासु है, तो उसके लिए सहायक पुस्तक है पटकथा लेखन एक परिचय, जिसको लिखने वाले हैं मनोहर श्याम जोशी। अब है तीसरा माध्यम, नव माध्यमों के लिए लेखन। तो नव में क्या है? इंटरनेट और इंटरनेट पत्रकारिता। आज इंटरनेट लेखन अभिव्यक्ति का सबसे सशक्त और सर्वव्यापी माध्यम है। एक दशक पहले आप यदि कुछ रचनात्मक लेखन करते थे तो उसके प्रकाशन के लिए आपको समाचार और पत्रिकाओं पर निर्भर होना पड़ता था। आज इस समस्या को इंटरनेट ने हल कर दिया है। आप यदि कविता, कहानी, लेख या फीचर लिखने का हुनर रखते हैं तो उसे लिखिए, टाइप कीजिए और इंटरनेट के माध्यम से अपने ब्लॉग पर या सोशल नेटवर्किंग साइट पर अपने अकाउंट पर उसे पोस्ट कर दीजिए। पलक झपकते ही आपकी लिखी हुई सामग्री दुनिया के किसी भी कोने में बैठा हुआ व्यक्ति आसानी से पढ़ सकता है। इंटरनेट आज के दौर की सबसे सस्ती और विश्वव्यापी संचार प्रणाली है। अब तो तकनीकी इतनी अधिक हो गई है कि फोर जी कनेक्टिविटी ने इंटरनेट की स्पीड को दस गुना बढ़ा दिया है, या फिर हम यूँ कहें कि आज के संदर्भ में फाइव जी कनेक्टिविटी ने इंटरनेट की स्पीड को हजार गुना तक बढ़ा दिया है। अब इंटरनेट क्या है, ये बहुत बढ़िया प्रश्न बनता है। इंटरनेट क्या है संक्षेप में लिखिए। तो यहाँ पे हम इस प्रश्न का उत्तर तलाशते हैं। इंटरनेट एक विशाल और विश्वव्यापी अंतर्जाल है जो कि जनसंचार का सबसे नवीन और लोकप्रिय माध्यम है। इसमें जनसंचार के सभी माध्यमों के गुण समाहित है। यह हमें सूचना भी देता है, हमारा मनोरंजन भी करता है, हमारा ज्ञान भी बढ़ाता है, व्यक्तिगत और सामाजिक संवाद है उनका आदान प्रदान भी करता है और इसके लिए यह आज का सबसे श्रेष्ठ माध्यम है।
अब है इंटरनेट पत्रकारिता। इंटरनेट पत्रकारिता क्या है या भारत में इंटरनेट पत्रकारिता पर टिप्पणी लिखिए। इस पाठ का चौथा सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंटरनेट पत्रकारिता क्या है? इंटरनेट पत्रकारिता को ऑनलाइन पत्रकारिता, साइबर पत्रकारिता और वेब पत्रकारिता नामों से भी जाना जाता है। भारत में इंटरनेट पत्रकारिता का प्रारंभ उन्नीस सौ तिरानवे से माना जाता है। तो ये बढ़िया प्रश्न बन रहा है कि भारत में इंटरनेट पत्रकारिता का प्रारंभ कब हुआ? तो उन्नीस सौ तिरानवे। जबकि इसका दूसरा प्रभावी चरण माना जाता है 2003। भारत की पहली साइट कौन सी है? तो रेडिफ डॉट कॉम को भारत की पहली साइट कहा जाता है, लेकिन वेबसाइट पर विशुद्ध पत्रकारिता करने का श्रेय तहलका डॉट कॉम को जाता है। तो दो प्रश्न बन रहे हैं, भारत की पहली साइट रेडिफ डॉट कॉम और वेब पर शुद्ध पत्रकारिता करने का श्रेय किसको जाता है? तहलका डॉट कॉम को, जिसने अपने ऑपरेशन, स्टिंग ऑपरेशन के जरिए पत्रकारिता के जगत में अपने नाम के अनुरूप तहलका मचा दिया था। इंटरनेट, जिसे विश्वव्यापी अंतर्जाल कहते हैं, तो इंटरनेट पर समाचारों का प्रकाशन या आदान प्रदान इंटरनेट की पत्रकारिता कहलाता है। अब इंटरनेट पत्रकारिता क्या है? इंटरनेट पर समाचारों और सूचनाओं का आदान प्रदान ही इंटरनेट पत्रकारिता कहलाता है। इसके दो रूप होते हैं, इंटरनेट पत्रकारिता के दो रूप होते हैं। पहला यह है समाचार संप्रेषण के लिए नेट का प्रयोग। तो समाचार संप्रेषण के लिए नेट का प्रयोग होता है, जिसमें रिपोर्टर अपने समाचार को ईमेल के द्वारा अन्यत्र भेजते हैं और समाचार को संकलित करके करते हैं और उसकी सत्यता और विश्वसनीयता सिद्ध करने के लिए वह इस प्रकार इंटरनेट का प्रयोग करता है। जबकि दूसरा इसका रूप है पत्रकार द्वारा लिखे गए आलेखों को अपने ब्लॉग, पोर्टल और वेबसाइट पर प्रकाशित करता है। तो ये दो रूप हुए। आज देश भर में स्थानीय स्तर पर हजारों वेब पोर्टल श्रेष्ठ पत्रकारिता कर रहे हैं। जिन पोर्टल को अच्छे स्ट्राइक यानी पाठक मिलते हैं, उन्हें विज्ञापनों की भी कमी नहीं रहती। इस तरह इंटरनेट पत्रकारिता खबरों के शौक के साथ ही जीविका चलाने में भी मददगार साबित हो सकती है। तो ये इंटरनेट पत्रकारिता क्या करती है कि हमें खबरें तो देती है, साथ ही साथ जीविका चलाने में भी मददगार है। तो इस पाठ का एक और बढ़िया प्रश्न बनता है कि इंटरनेट पत्रकारिता जीविका चलाने का एक सशक्त माध्यम है कैसे? तो प्रिय विद्यार्थियों, यदि इंटरनेट पत्रकारिता में सही गुणों के साथ प्रामाणिक जानकारी दी जाए तो काफ़ी ऐसे लोग हैं जो वेब पोर्टल के माध्यम से, विज्ञापनों के माध्यम से अच्छी आय है उसको अर्जित करते हैं।
अब बात करते हैं इंटरनेट पत्रकारिता और हिंदी वेब जगत। हिंदी वेब जगत के प्रारंभिक काल में ही बड़ी समस्या मानक कीबोर्ड और फॉन्ट की रही है। यानी न तो हिंदी का कोई मानक कीबोर्ड था और न उसका कोई निश्चित फॉन्ट था, जिसके कारण हिंदी वेब जगत है उसके लिए प्रारंभ से ही बड़ी समस्या रही थी। डायनेमिक फॉन्ट के अभाव के कारण हिंदी की ज़्यादातर साइटें खुलती नहीं थी, लेकिन अब मंगल यूनिकोड फॉन्ट के जरिए हिंदी साइट्स दुनिया के किसी भी कोने में पढ़ी जा सकती है। तो मंगल यूनिकोड फॉन्ट्स, इसके जरिए हिंदी वेब जगत है इसको थोड़ा बढ़ावा मिला है। अब तो हर बड़े अखबार के अपने ई संस्करण भी है जिसे आप कहीं पर भी पढ़ सकते हैं। तो इसका बढ़िया प्रश्न बनता है कि हिंदी वेब जगत की सबसे बड़ी समस्या क्या थी और उसका निराकरण कैसे हुआ। तो हिंदी वेब जगत की सबसे बड़ी समस्या थी मानक कीबोर्ड और फॉन्ट की कमी और डायनामिक फॉन्ट का अभाव, और इसका निराकरण तब हुआ जब मंगल यूनिकोड फॉन्ट अस्तित्व में आया, तो इस कारण इसका निराकरण भी हो गया। आज आप इंटरनेट के माध्यम से अपने लेख लिख सकते हैं। आप न्यूज वेबसाइट के लिए कहानी लेखन, कॉपी एडिटर और ट्रांसलेटर या टेक्निकल राइटर आदि क्षेत्रों में कार्य कर सकते हैं। इसके अलावा इंटरनेट के क्षेत्र में आप कई तरह के कार्यों से अपना कैरियर भी बना सकते हैं। तो आगे एक प्रश्न और बन रहा है, बहुत बढ़िया प्रश्न बनेगा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऑनलाइन काम करने के लिए आपको गुणवत्ता का खासा ख्याल रखना पड़ता है। यदि आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऑनलाइन काम करना चाहते हैं तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना जरूरी है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऑनलाइन कार्य करते समय आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। तो सबसे पहले है गुणवत्ता का, क्योंकि किसी भी तरह की गुणवत्ता की कमी को स्वीकार नहीं किया जा सकता। इसके अलावा आरंभिक रूप से आपको स्वयं को प्रोजेक्ट करने के लिए खासा प्रयास करना पड़ता है, यानी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। इसी दौरान आपको इंटरनेट की दुनिया की वास्तविकता का पता चल जाता है, क्योंकि आपको असली और नकली का फ़र्क है उसका भी पता चलने लगता है। आपकी भाषा पर पकड़ होनी चाहिए, समय पर काम करने की आदत होनी चाहिए और लगातार घंटों कंप्यूटर पर काम करने की भी आदत को आपको डालनी पड़ेगी, तब जाकर आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऑनलाइन कार्य कर सकेंगे। इंटरनेट पर इन दिनों विभिन्न वेबसाइट्स हैं, जैसे हिंदी, अंग्रेजी और अन्य भाषाओं की विभिन्न विषयों पर वेबसाइट देखने को मिलती है। ये वेबसाइट अलग-अलग विषयों पर बनी होती है, जिसमें कुछ साहित्यिक है तो कुछ संस्कृति के बारे में। ये वेबसाइट अपने आप को लगातार अपडेट करती है, इसलिए उन्हें अच्छे कंटेंट की लगातार ज़रूरत पड़ती रहती है। न केवल अच्छे कंटेंट बल्कि नए विचारों को भी वेबसाइट अमल में लाना चाहती है, क्योंकि आजकल इंटरनेट पर कुछ नया करके ही लोग अपनी आय को बढ़ा पाते हैं। अगर आप कुछ अलग तरह से सोचते हैं अगर आपको लगता है कि आपकी सोच से आप किसी भी कंटेंट वेबसाइट का रेवेन्यू बढ़ा सकते हैं, तब निश्चित रूप से आपको इंटरनेट का साथ लेना चाहिए। अगर आप लिखने के शौकीन हैं तो भी आप इंटरनेट से अच्छी आय प्राप्त कर सकते हैं और अपना करियर बना सकते हैं। अगर आप अपने आलेख लिखकर ब्लॉग पर प्रकाशित करना चाहते हैं तो गूगल का ब्लॉग स्पॉट तथा वर्डप्रेस बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, जहां आप निःशुल्क अपना ब्लॉग बनाकर असीमित स्पेस के साथ अपने आलेख चित्र सहित प्रकाशित कर सकते हैं। साथ ही फेसबुक पर भी आप अपने लंबे आलेख प्रकाशित कर सकते हैं। हालांकि ट्विटर पर शब्दों की सीमा है, लेकिन वहां भी आप अपने विचार संक्षिप्त में अभिव्यक्त कर सकते हैं। इसलिए हिंदी लेखन के लिए आप सहज और सरल भाषा का प्रयोग करें और तथ्यों के प्रकाशन में विश्वसनीयता का बिल्कुल ध्यान रखें। तो ये बातें हमने पढ़ी। सारांश के तौर पर हम कह सकते हैं, सारांश, समाचार कैसे लिखा जाता है, उसकी शुरुआत कैसे की जाती है, महत्वपूर्ण सूचनाएं कब और कैसे लिखी जाती है, इन सब बातों की जानकारी हमने इस पाठ में प्राप्त की। हालांकि समाचार का लेखन सभी माध्यमों एक तरीके से होता है, लेकिन उसे प्रस्तुत करने का तरीका सबका अलग होता है। जैसे अखबार में समाचार जितने विस्तार से लिखे जाते हैं, उतने विस्तार से टीवी और redio में नहीं सुनाई पड़ते। इंटरनेट आधारित लेखन में सोशल मीडिया पर प्रसारित होने वाली सूचनाओं से लेकर ब्लॉग लेखन तक तथा वेबसाइट पर प्रस्तुत की जाने वाली वेब सामग्री के लेखन के तरीके भी भिन्न होते हैं। फिल्म की पटकथा और, और उसके फिल्मांकन से जुड़ी बातों को भी हमने इस पाठ में समाहित करने का प्रयास किया या हमने पढ़ने का प्रयास किया। अब देखते हैं शब्दावली, स्टोरी क्या है। समाचार कथा स्टोरी होती है। लीड क्या है, पहली खबर होती है उसे लीड कहते हैं। इंट्रो यानी आमुख, जो मुख्य खबर है उसको इंट्रो कहा जाता है। बाइट क्या है, खबर से संबंधित व्यक्ति का छोटा सा इंटरव्यू। विजुअल्स क्या है, समाचार के लिए शूट किए गए चित्र होते हैं। बुलेटिन क्या है, निश्चित अवधि के लिए चलने वाला समाचार का क्रम बुलेटिन कहलाता है। एंकर क्या है, समाचार को बांचने वाला, सुनाने वाला एंकर होता है। साइबर क्या है, यानी दुनिया के लिए इंटरनेट में इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द, यानी इंटरनेट के लिए जब हम इंटरनेट विषय की ओर जाते हैं तो उसमें दुनिया को क्या गया है, साइबर। यूनिकोड क्या है, इंटरनेट पर चलने वाला हिंदी फॉन्ट, जिसका दूसरा नाम मंगल है। अब देखते हैं प्रश्न, समाचार लेखन में छह का कार्य क्या है और ये क्यों आवश्यक है, ये हमने पहले पढ़ा।
इंट्रो लिखते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, यह भी हमने विस्तार से पढ़ा। अखबार और टीवी के समाचार लेखन में क्या अंतर है, यह भी पढ़ा। फ़िल्म में पटकथा क्या होती है, यह भी हमने पढ़ा। और नव माध्यमों के लिए कौन लिख सकता है और इसके लिए औपचारिक शिक्षा की आवश्यकता होती है क्या, तो ये भी हमने पढ़ा। तो प्रिय विद्यार्थियों, यह था संवाद सेतु का अध्याय नंबर छः और अपने बोर्ड की दृष्टि से शामिल किया हुआ इस पाठ्यक्रम का पहला ही शीर्षक जिसको हमने आज यहाँ पे पढ़ा। उम्मीद करता हूँ ये पाठ आपको समझ में आया होगा और यदि आपको ये पाठ समझ में आया है या फिर किसी प्रकार की दुविधा हो रही है या फिर आपकी कोई जिज्ञासा है तो आप निस्संदेह कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय दें और इस चैनल को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलेंगे किसी और नए अध्याय के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।